तो वहीं इस पूरे मामले पर मंत्री Pratap Singh Khachariyawas से खास बातचीत की सहयोगी विकास ने। क्या कुछ उन्होंने कहा, आप भी सुनिए।
उदयपुर की घटना को लेकर Rajasthan समेत देश भर में उबाल है। हमारे साथ मौजूद है खाद्य मंत्री प्रताप सिंह जी, उनसे बात करते हैं। वैसे कल जो घटना हुई है, आपने कल बयान भी दिया था, कल आपका ट्वीट भी हुआ था, बड़ी निंदनीय घटना है, कैसे देखते हैं इसको और सरकार का क्या एक्शन रहेगा इस पर पूरे?
सरकार किसी कीमत पे ये जो दोनों अपराधी ज़्यादा स्टाइल लगा रहे हैं ना, वीडियो डाल रहे हैं, गर्दन अलग कर देंगे, हवा निकल जाएगी इनकी दोनों की। कल पुलिस ने चार डंडे मारे, हवा निकल गई दोनों की। दूसरे के तलवार मारने से, छुरा मारने से उसके दर्द का एहसास उसको नहीं होता जो मारता है, तो उसके खुद के लगती है ना तब एहसास होता है। जब देश के कानून के अनुसार फांसी पे लटकेंगे ना ये लोग, तब पता चलेगा। ये घर की दुकान नहीं है, ये वीडियो डाल रहे हैं, धमकी दे रहे हैं। तो इतना ही बहादुर था तो अगले के जाता, पहले कहता कि भाई मैं तेरे से लड़ने आया हूँ, देख मेरा छोटा दूर से कहता, तो वो भी तैयार हो जाता। बहादुरी तोड़ना है, ये तालिबानी संस्कृति हिंदुस्तान में नहीं चलेगी। अफगानिस्तान में मुसलमान मुसलमान का विरोध कर रहा है, तालिबान का विरोध मुसलमान कर रहा है। अफगानिस्तान में गोलियां चल रही है और बच्चियों को बाहर नहीं निकलने, ये तालिबानी संस्कृति है। तालिबानी संस्कृति के खिलाफ कल अजमेर ख्वाजा के जो पीर हैं, सबसे बड़े जो गद्दी पर बैठे हैं, उन्होंने विरोध किया। उन्होंने कहा ये तालिबानी संस्कृति हिंदुस्तान का मुसलमान पसंद नहीं करता। और आप इस्लाम को भी बदनाम कर रहे हो, देश को भी बदनाम कर रहे हो, नफरत पैदा कर रहे हो, चैलेंजबाजी कर रहे हो, ठोक के मारेंगे। ये घर की दुकान नहीं है। और ये कल ठोक के मारती ना पब्लिक, तो ये दोनों की हवा निकल जाती, कन्हैया लाल बच जाता। मैंने कह दिया था आप ठोक के मारेंगे, क्यों नहीं मारेंगे? यदि मुझे कोई मारने आएगा, दो चाकू लेकर अचानक मेरे ऊपर हमला कर देगा और मेरे आसपास लोग खड़े, वो ठोक के नहीं मारेंगे उनको तो मुझे मार देंगे। तो बचाव में तो ठोक के मारना ही पड़ेगा भैया। आपने Nupur Sharma ने बयान दिया, बहुत गलत बयान दिया। Nupur Sharma को आपने पार्टी से निकाल दिया, सरकार ने उसके खिलाफ बयान दे दिया, उससे क्या हुआ? नफरत तो आप ही ने पैदा की ना, शुरुआत तो आप ही की की हुई है। लेकिन Rajasthan की सरकार छोड़ेगी नहीं, इनके पीछे कौन कौन है उसकी पूरी जांच करेंगे और लाकर पटक कर इनका जेल में बंद करेंगे और इनके खिलाफ Fast Track अदालत में लाके जल्दी से जल्दी कोशिश करेगी सरकार इनको फांसी पर लटकाया जाए।
सर, विपक्ष हावी है बिल्कुल, वो जिस तरह से बयान दे रहे हैं कि कल की करौली की घटना हुई थी, उसके बाद में फिर जोधपुर घटना हुई, इससे इनके हौसले बुलंद है, इसलिए सर घटना हुई।
क्या बात करो, करौली की घटना कंट्रोल हो गई, तुरंत जोधपुर की घटना कंट्रोल हो गई। करौली और जोधपुर की घटना के लिए तो जिम्मेदारी बीजेपी है, उन्होंने ही वहां दंगे भड़काए। तो बीजेपी उन घटनाओं के लिए तो बीजेपी जिम्मेदार है, दंगे उन्होंने भड़काए, लेकिन ये घटना तो बहुत गंभीर है। Nupur Sharma के बयान को लेकर वो दोनों डायलॉग मार रहे हैं और उस आदमी ने इस कन्हैयालाल को अरेस्ट कर लिया गया था, उसके बाद वो छूट कर आया, उसके बाद पुलिस कहती है हमने समझौता करा दिया। ऐसे में मैं तो पुलिस के लिए भी कहूंगा, मुख्यमंत्री जी से बात करूंगा, यदि पुलिस से उसने शेल्टर मांगा था तो शेल्टर देना चाहिए था।
सर, Rajasthan सरकार ने कमेटी गठित की है, एसआईटी गठित की है और केंद्र की तरफ से भी गठित की गई। क्या मानते हैं कि इस घटनाक्रम को कितने दिन में, क्योंकि इन लोगों को मैसेज, इन लोगों के लिए ऐसी सोच रखने वालों को मैसेज देना बहुत ज़रूरी है।
ये तो पकड़ में आ गए, इनकी सोच तो हवा निकल जाएगी इनकी दोनों की।
जब पुलिस पकड़ के ले जाती है ना, तो आप ये मानकर चलना, सब कुछ याद आ जाता है। डायलॉग मारना, टीवी पर आकर वीडियो बनाना, नियत आदमी कर छुरा मारना, ये आसान है। उसके बाद जो पुलिस करती है वो बर्दाश्त करना बहुत मुश्किल काम है। इसलिए वो दोनों पकड़ में आ गए हैं। अब Fast Track में को केस आएगा और कानून में प्रावधान है, फांसी पे लटकेंगे, तब इनको पता चल जाएगा सारा।
तो ये थे हमारे साथ प्रताप सिंह जी, उन्होंने बताया कि किस तरह से सरकार इस पूरे मामले में गंभीर है और Fast Track अदालत है वहाँ पर इस पूरे केस को ले जाएगा और जो दोनों आरोपी हैं उन लोगों को फांसी की सज़ा जरूर सुनाई जाएगी। कैमरामैन यश के साथ Vikas Sharma, first India news, Jaipur.